नमस्कार भक्तिबूर न्यूज चैनल में आपका स्वागत है जैस्री कलकी भगवान जैस्री विश्नु भगवान आज के इस वीडियो में हम एक पुरानिक पर्षंग के उपर बात करने वाले हैं कि आखिर विश्नु भगवान का सच्चा भक्त कोन है आखिर भगवान विश विश्नु एक चितर बनाने में इतने तलेन थे कि नार जी की तरफ एक पल भी नहीं देखा और अन्य देवताओं भी भगवान विश्नु के दर्वार में लाइन में खड़े थे वो भी उनकी कृपदरश्टी पाना चाहते थे ताकि एक पल के भर के लिए भगवान उनकी लेकिन उन्होंने किसी की भी तरफ नहीं देखा, और अपने चितर बनाने में तलीन थे। एक चरमकार जैसे दिखाई देने वाले व्यक्ति का भगवान ध्यान मुद्रा में चितर बना रहे हैं तब तो नारजी और भी विहलो उठे उन्होंने सुचा कि मैं भी उनका इतना अच्छा भक्त नहीं हूँ वो तो किसी और का बना रहे हैं चितर तब ही वो वापस भूलोग को आ गए और गुमते गुमते पृत्वी पर कई दिनों बाद उन्होंने एक चरमकार को देखा जो चरम के धेर में बेठा था पशीने से लटपत था तो उन्होंने पैचान लिया कि भगवान इनका ही चितर बना रहे थे और वो उनके पास तो नहीं रह सेके क्योंकि दुर्गंत बहुत ज़्यादा आ रही थी चाम के धेर से नारजी एक सथान पर खड़े होकर परतिक्षा करने लगे कि आखिर इनकी दर्ण्चरिया के बारे में देखते हैं कि आखिर ये भगवान की भक्ति कैसे करते हैं और भगवान विश्णों को स्राप देने के लिए हाथ उठाये था कि माता लक्षमी वहाँ पर आ गई और बोले नारजी आप इतने विहल क्यों हो रहे हो भक्त की भक्ति तो देख लीजिए भक्ति भक्ति का उपसंगार तो आप देख लीजिए तब नारजी बोले ठीक है तो मैं देखता हूँ और साइं हो गई तब उस भक्ति ने अपने गठरी को संभाला और सभी वो जो बना रहे थे वो गठरी में बांद कर परनाम किया और बोले हे प्रभू आपने मुझे ऐसा अच्छा काम दिया और उस कारिये में मेरा मन लगा ऐसा ही मैं आप से मांगना चाहता हूँ और आपका शुमरन भी करता रहूं और कारिये भी करता रहुं ऐसा ही मुझे परती दिन आप मेरे उपर ये उपकार बनाई रखना पर हूँ ऐसी किरपा आप मुझे पर जरूर करना तब नार्जी समझ गए कि भगवान उनी पर कृपा करते हैं जो अपने कारिये में तलीन होकर परवु का शुमरन भी करते हैं और अपना कारिये भी करते हैं तब नार्जी को समझ में आ गया कि भगवान विश्णु को ऐसे ही भगत पर यह हैं तो आपको यह कथा के माध्यम से अगर कुछ ग्यान मिला हो तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें ऐसे ही भकती से जुड़े वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर बगल में बैल आइकन जरूर दबाएं धन् झाल करें और दाव पार छोर में धन् égal गजह होगी में तो मिला में ठावर शेलुपट झाल करें लिए है Chicken.